दोस्तों सबसे पहले बहुत बहुत वागत हमारे टीचीन परफॉर्म अने खारमी पे दोस्तों फिर आपके सामने लुपल है अपने सीम कोर्स के साथ और कोर्स हमारा बेज एक हिस पर जिसमें लगातार हम लेसंस अपडेट करते जा रहे हैं और इसका चाहिए जो भी स्वाम उस्वाग है चले स्टाट करते हैं पुरा कोर्स हमारें ऐम सी क्यों परेज आपको पता होगा तो इसमें जो भी चालो अप्शन्स के बारे में मैं इसके सके तो बहुत अचा कोर्स है बहुत ध्यान से देखेगा और यह आपके लिए काफी बीस्वाबत होने वाला है तो च पूरे चीज़ आपको यही है कि पूरे कोर्स में खुद को इंडोल करेज़ेगा कि जब भी मैं जैसे इसका नेक्स अब्रेट करता हूं पॉब्रेस करता हूं तो इसके आपको नौलेच रिख करने का त्रीक आचा लगता है यह साय लोगों ने रेट किया मतब पूर्स अच्छा लग रहा है तो वहां अच्छे से इनको भी कवर किया गया है बनाया तो जिले आज के हम questions देख रहते हैं तो आज का दुस्तों मारा पहला question है वो discovered hydrogen ये काफ़ important question हमने आज के बारे में discuss भी किया है हमने आपको बताया भी है तो options आपके पास चार है Henry Cavendish है, JJ Thompson है, Goldstein है या फिर Rutherford है तो जो सही option है वो discovered hydrogen तो वो हैं आपके Henry Cavendish option जो first है, वो आपका correct option है और बाकी options के बारे में बात कर लें तो एक तरीके का आपका revision हो जाएगा एक तरीके का, अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है JJ Thompson ने किसकी coach करी है तो JJ Thompson ने coach करी है, electron की दिहान रखेगा electron की coach किसने करी है, तो वो करी है प्रोटान के लिए और आपको गोल्ड इस्टिन के लावट जबकि neutron के लिए आपको याद रखना है किसको तो James Chadwick हो, तीनों clear हो गए रदरफोर्ट की बात कर लें दोस्तों, तो रदरफोर्ट ने coach करी है, nucleus की यानि नाबिक की, तो चारो options आपके clear होगे प्लस एक हमने एक्स्ट्रा बता दिया, आपको James Chadwick क्योंकि James, जेजे तॉमसर आपके electron, गोल्ड इस्टिन आपके proton, तो आपको neutron भी बता होना चीए, James Chadwick और अधर फोर्ट होगे आपके नाबिक की, और इस question का जो सही option था, वो क्या था, हो डिस्कवर्ड है, तो वो है आपके Henry Cavendis, next बो चलते हैं, नेक्स है दोस्तों, हो डिस्कवर्ड ब्लड सर्कुलेशन, ये भी काफ़ इंपोर्टन कोशन, दोस्तों, रग्त परिवहन की कोश, किसने करी है, तो options आपके पास चार है, William Harvey है, Carl ने करी है, blood circulation के, उसके लावाद का लैंड इस्टिंडर की बात करें, तो इनके बारे में पर हमने आपके जो initial, जो हमारे लेसंस वे, उसमें आपको बताए थे कि इनों ने कोश करी है, blood group की दियान रखेगा, दोनों नाम में, आप confused उजाते हैं, आपका जो ब्लड इसनर के लिए, तो वह करी है, तो वह करी है, वहीं का लाएंड इसनर की घुर्च इन्प सोच करी है, तो बलड ग्रूप ने, blood group की जो है, आपको पता है जिसका blood group सारे लोगों का होता है, A, A, B, O ठाटकी है, यह सारी कोश किसंडे करी है, तो यह करी है, वह बेस्ट ने अगर मिल जाता तो एंसुलिन की कोश करी बस बैटिंग का आता है तो उन्होंने कोश करी अपकी डियाबेटी जिसको आप हिंदे में मादु में करते हैं और अगर आपको कुश्यू पूचे थैंगे इंसुलिन की कोश किस ने करी और बेस्ट नोदीखे बैट तो वह आपके वीलियम हावे काल एंडिशनल ब्लड ग्रूप बैटिंग हो गया आपके डाइवर्टीज और इयान बिलकुट क्या हो गये तो यह हो गया आपके जो क्लोनिंग टेक्निक है उसके कोश्च कर था और इस कोश्चन का जो सब्सक्राइब का विलियम हावे ठीक है पर चलते हैं नेक्सा दूस्तों गो डिस्कवर्ड अभी हमने देखा था अभी जब हम आइड्रोजन पढ़ रहते तो हमने देखा था कि डिस्क अलेक्ट्राइब को किस ने टूटा ठीक है तो आपको आपको याद हो जाना चाहिए रिपीट होना चाहिए पुरी तरीके सी किहारे तो हरी केवन्डिस्ने कोश करी किस की हईड्रोजन की एक क्वेशिन आपको और बनता है किका औकसीजन की कोश किसने करी के नहीं हाइड्रोजन याद इने खोश करी electron की ध्यान रखेगा electron की कोश किसंने करी है तो वो है जिजग थॉमसें निनीस कोशन का सही एंसर उसके लब प्रोटॉन अगर आपको पूछा चाता है तो वो कौन थे तो वो थे आपके रदर फोट तो रदर फोट ने किसकी कोश करी तो उन्होंने करी नूक्लियस की यानि नाविक की कोश तो चारों और जो सही एंसर है वह है आपका क्या जेजे थॉमसन ठीक है नेक्स पर चलते हैं नेक्स दूस्तों वो डिसकवर्ड एंसुलें अभी हमने आपको इसके क्या होता है तो इसके लावद जेंस वाटसन आरग ने किसकी कोश करी है तो उन्हों उसके लब ौललर यह भी काफ़ी उपॉर्टेंट नाम है तो पॉल मुलर ने किसी कोश करी तो इन्हें ने करी है तो इन्हें ने करिए डिडीटी की कोश करिए तो चारो ही आपके होगे को डिसकवाय। ञाइए आधर आग आ वह सब्सक्रेंग करी यह ब melod生ने कि इफ डिसकोफ चा Yo कोसोफ भी काफ वावर्टिक ओ आपके जफ्सकल आएएंथियन रेकिति कुने ले तो वह है आपका हरगोविंद-्खुराना, ध्यान रखेगा काफ़ 가지고 प्राइस मिला था कब मिला था तो 1968 में जनेटीक कोड की कोश के लिए तो जनेटीक कोड या नहीं अनुवानसगी कोड की कोश किसने करी तो वो करी थी हर्गोविंद खुराना ने उसके लावा इन्हों ने एक कोश और करी थी एक हाटी फीशल जीन होता है जो जो कित्रम जीन होता है उसकी भी कोश करी ती हर्गोविंद खुराना ने उसके लावल बाब की ऊप्समस के बारे िंबात करने तो यूवन ब्रम मचारी तो यूवन ब्रम मचारी ने खोश करी थी काला जर Griffal को कि के जै nessa इक क उसकी कोश करी है आपकी बाल पूचा जी वी रवंळूं की बारे में अब तक हमने कईबार आपको बता रखा है और आपको पूचा जाता है तो सीवी रवन ने रवा निफेक्ट दिया 28 वरवरी को 28 वरी को हम National Science Day भी मनाते हैं और इसके लावा सीवी रवन को जो Nobel Prize मिला तो वो कम मिला 1930 में और इस कोशन का ओप्शन कहा था सही तो वो ते हरगोविन खुराना जिनको कम मिला Nobel Prize उनको मिला 1968 में तो Physiology and Medicine यानि चिकित्स आपको समझ में आया होंगे यह जो सारे कोशन सामने आपको बज़न के हैं यह सारे कोशन सापके लिए काफी इंपॉर्टेंट आपके पूछे जाते हैं तो दूस्तों ऐसे रेगुलर ही हम वीडियो आपको प्रज़न करते रहते हैं जिसमें बहुत अच्छे कोशन साम डि इसकवरीज के प्रज़न करेंगे तो लगातार आप ऐसे बने रहेगा पुरे कोश में खुद